नालंदा जिला के कुल गाउं में एक तीन साल का मासूम जो है बोरविल में गिर जाता है जिसका ओपरेशन लगभग पांच घंटे तक किया जाता है और एंडी आरेफ की टीम वहां मौजूद रहती है साथी अस्थानी नेता कई सारे लोग काफी जनसेलाब वहां उम्ड़ा रहता है और सारे लोग भगबान से दुगा करते रहते हैं कि है भगबान इस तीन साल का मासूम का जिन्दगी है वह आपके हाथों में है और इसे जो है सुरच्छित बाहर निकाल लिया जाए और भगबान की गिरपास से जो है ऐसा होता है सारे लोगों की दुआएं जो है काम आती है और साथे तीन साल का मासूम बच्चा जिसका नाम सीवं था उसे शुरच्षित जो है लगभग सब्वार गंटा जो है उपरेशन किया जाता है और इसके बाद जो है इसके बाद सारे लोगों में जो है काफी खुसी का माहौल है सारे लोग जो है NDRF टीम के साथ बिहार सरकार को बढ़ाई दे रही है आपको बता दें सुभा से ही लगबग जो है जेसी भी पो प्लैन अपना जो है ऑपरेशन जारी रखा हुआ था साथ ही वहां जो है लिया जाए ताकि इस मासूम की जिन्दगी बच जाए और आपको बता दे बिहार सरकार के तरफ से अथा संभब मदद किया गया और वहां का अस्थानिय परसासन है उन्हें हम अपने तरफ से भी काफे धन्यवाद देना चाहेंगे कि उन्होंने एक मासूम की जिन्दगी को जाने से बचा लिया ओप्रेशन के दवरान वहां कई सारे लोग मौजूद थे भारी भड़कम भीड थी कई सारे बड़े-बड़े मीडिया चैनल आप पहुंची थी और विहार सरकार की तरफ से भी बहुत सारे मदद मुहिया कराई गई जिसके बाद ऑप्रेशन सफल रह NDRF की टीम बच्चे को निकालने में कितना पर्यास करती है और एक मासूम बच्चे की बचाने में कौन नहीं मदद कर सकता है ये आप तो सोच सकते हैं और NDRF की टीम घरबूर कोसिस करती है NDRF टीम उपने तरफ से सही सलामत रखे और शारे लोगों की दुआएं भी उनके साथ है और आप सोच सकते हैं कि NDRF टीप जो है कितना बधाई के पातर हैं तीन साल के मासूम बच्चे की जिंदगी जो है अंड़ी आरफ के टीम जो है बचा लेती है और आपको बता दें कि आज नालंदा जिला के कुलगाओं में जो है एक बड़ा अनौनी से बच जाता है स साथ ही परसासन की इतना बड़ा कारवाई किया गया है इसके लिए लोग काफी बधाई दे रहे हैं आकि आप वीडियो में देख सकते हैं कि जिस तरह एक मासूम बच्चे की जिंदगी को बचाया गया है कहीं ना कहीं पूरे देश में इसका नाम रोसन किया गया है आपको दोरान जो है NDRF की टीम जो है उसमें सफल राती है बच्चे को जो है सही सलामत बाहर निकाल लिये जाता है और आप वीडियो में देख सकते हैं कि बच्चा जो है बिलकुल सही सलामत निकलता है इसके बाद NDRF की जो टीम होती है उसे इस तरह जो है प्यार दूलार देने लगते हैं सारे उस पर प्यार लुटाने लगते हैं बच्चे को सही सलामत लिकाल लिये जाने के बाद उसे अस्पताल ले जाजाता है बच्चे जो है भी सुरच्छित हैं बिलकुल सही है बाकि जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे थे NDRF टीम के बारे में आपकी क्या काना है कॉमेंट में ज़रूर बताईएगा धनिवाद जैने मुट